हेलो दोस्तों, मैं हूँ एजुकेटर शुभम पांचाल। स्वागत है आप सभी का स्टडी फॉर civil services में। स्टडी फॉर civil services लेकर आए हैं उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के संपूर्ण ज्ञान की सीरीज, जिसका आज यह है पार्ट नंबर जीरो नाइन, जिसमें हम देखेंगे ज्योग्राफिकल इंडेक्स तथा ज्योग्राफिकल संबंधित यहाँ पर कुछ टॉपिक्स को। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने के पूर्व कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको शेयर करना चाहूँगा। आप हमारे स्टडी फॉर civil services के टेलीग्राम ग्रुप को फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको मिलते हैं सभी वीडियो के नोटिफिकेशन, साथ में आपको मिलती है समय समय पर विभिन्न प्रकार की जानकारियां। अब आपको स्टडी फॉर civil services का टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कैसे करना है, ज्वाइन करने के लिए सबसे पहले टेलीग्राम ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए। उसके बाद अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड बना के उसको लॉगिन कीजिए। साथ में सर्च बॉक्स में जाके सर्च कीजिए at the rate study for civil services और ज्वाइन कीजिए हमारे स्टडी फॉर civil services के ग्रुप को। साथ ही आप हमारे पेड कोर्सेज भी ले सकते हैं। पेड कोर्सेज लेने के लिए आप दिए गए number seven eight three eight six nine two six one eight eight five six four double eight zero five three zero पर कॉल कर सकते हैं, या आप U P P C S, M P P C S, B P S C एवं UPSC की प्री एवं मेंस की तैयारी आप हमारे साथ जुड़कर कर सकते हैं। तो बने रहिए स्टडी फॉर civil services के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। आज जो हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर वन, उत्तराखंड की जलवायु एवं मृदा। ध्यान रखिएगा, किसी भी स्टेट की जलवायु एवं मृदा उस स्टेट की एक बोल सकते हैं कि मुख्य विशेषता के रूप में उभर कर आती है, क्योंकि क्लाइमेट और मिट्टी ही एक ऐसी चीज़ है जो कृषि के कृषि पे डिपेंड, मतलब बोल सकते हैं कि कृषि को डिपेंडेंट करती है। क्या करती है? कृषि को डिपेंडेंट करती है। अगर हम उत्तराखंड राज्य की बात करें तो उत्तराखंड एक पर्वतीय राज्य है। आप सभी ज्ञात है कि उत्तराखंड कैसा राज्य है, तो उत्तराखंड एक पर्वतीय राज्य है, अतः यहाँ समतल क्षेत्र काफ़ी कम है। ध्यान रखिएगा बिल्कुल, क्योंकि आपने देखा कि उत्तराखंड पर्वतीय राज्य है, इसलिए यहाँ पर आप देखेंगे कि समतल क्षेत्र कम है, इसलिए क्या होगा, यहाँ पर जो कृषि की संभावना होगी वो धीरे धीरे क्या होगी, आप कह सकती है कुछ क्षेत्रों में होगी, कुछ क्षेत्रों में अधिक होगी, कुछ क्षेत्रों में कम होगी। तो वही कहने का मतलब है कि उत्तराखंड एक पर्वतीय राज्य है, अतः यहाँ समतल क्षेत्र काफ़ी कम है। राज्य स्थित गहरी घाटियाँ, ध्यान रखिएगा, राज्य में स्थित गहरी घाटियाँ, ऊंचे पहाड़, ग्लेशियर तथा बर्फ से ढकी चोटियाँ राज्य की जलवायु एवं मृदा को अत्यधिक प्रभावित करते हैं। यदि क्वेश्चन आ गया उत्तराखंड की उत्तराखंड की जो विशेषता है, अगर क्लाइमेट के अकॉर्डिंग हम देखें या जलवायु या मिट्टी के या सॉइल के अकॉर्डिंग हम देखें, तो वो क्या विशेषता है कि राज्य में आपकी गहरी घाटियाँ मिलेंगी, ऊंचे ऊंचे पहाड़ मिलेंगे, ग्लेशियर्स मिलेंगे, बर्फ़ से ढकी चोटियाँ मिलेंगी, जो आपके राज्य की जलवायु एवं मिट्टी को अत्यधिक प्रभावित करती है। अब हम बात करते हैं जलवायु की। यदि उत्तराखंड के जलवायु की बात की जाए तो जलवायु की दृष्टि से उत्तराखंड पर्वतीय राज्य हिमाचल प्रदेश की अपेक्षा अत्यधिक गर्म एवं आर्द्र है। ध्यान रखिएगा, देखिए उत्तराखंड में आप देखिए कई जगह ऐसी भी है जहाँ पर आपको बर्फ़ ही बर्फ़ मिलेगी, परंतु फिर भी वह क्षेत्र क्या है आपका गर्म एवं आर्द्र है। किसकी अपेक्षा? हिमालय प्रदेश की अपेक्षा। यदि क्वेश्चन आता है कि क्या हिमालय प्रदेश की अपेक्षा उत्तराखंड की जलवायु अधिक गर्म एवं आर्द्र है, तो बिल्कुल राइट है। ध्यान रखिएगा, जलवायु की दृष्टि से उत्तराखंड पर्वतीय राज्य हिमाचल प्रदेश की अपेक्षा अधिक गर्म एवं आर्द्र है। साथ में यहाँ पर लिखा है अक्षांशीय एवं देशांतरीय, अक्षांशीय एवं देशांतरीय स्थिति, जल एवं स्थल का वितरण, उच्चावच, वायुदाब, पवनों की गति आदि कारक जलवायु को प्रभावित करते हैं। मतलब यहाँ पर दे रखा है जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक कि उत्तराखंड की जो जलवायु है उसको कौन कौन से प्रभावित, कौन कौन से कारक प्रभावित करते हैं, तो हम उसकी बात करते हैं। तो सबसे पहले जल स्थल का वितरण, ध्यान रखिएगा जल और स्थल का वितरण, वही हमने इसके पूर्व के वीडियो में हमने शिवालिक श्रेणी, तराई श्रेणी, उसके बाद भाबर प्रदेश वगैरह हमने जो आठ भाग हैं भौगोलिक के वो देखे थे, उनको जरूर देखिएगा, तो ये चीज़ आपको बहुत जल्द समझ में आएगी। वीडियो नंबर एट जरूर देखिएगा इसके पूर्व का। हाँ, तो हम यहाँ थे कि जल स्थल का वितरण, ध्यान रखिएगा उत्तराखंड में जल और स्थल का वितरण वहाँ की उच्च उच्चावच भूमि या बोल सकते हैं कि वहाँ उच्चावच वायुदाब एवं पवनों की गति के कारण क्या होता है, जलवायु वहाँ की प्रभावित होती है। मतलब जलवायु को प्रभावित वाले करने वाले कारक कौन कौन से हैं, तो जल एवं स्थल का वितरण, उच्चावच, वायुदाब एवं पवन की गति आदि। यदि हम बात करते हैं उत्तराखंड राज्य के जलवायु क्षेत्र कौन कौन से हैं, तो उसके बारे में बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको स्टार मार्क कर सकते हैं कि उत्तराखंड के जलवायु क्षेत्र कौन कौन से हैं। तो डॉक्टर एस सी खरकवाल, ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट नाम है doctor S C Kharkwal. Doctor S C Kharkwal ने ऊंचाई, ताप एवं वनस्पति के अनुसार राज्य को छह भागों में बांटा है। ध्यान रखिएगा ऊंचाई, ताप एवं वनस्पति, बिल्कुल डॉक्टर एस सी खरकवाल ने ऊंचाई, ताप एवं वनस्पतियों के आधार पर राज्य को छह वर्गों या छह क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। तो क्वेश्चन आ गया सिंपल सा कि राज्य के <coughs> माफ कीजिएगा, राज्य के जलवायु क्षेत्र कितने भागों में बटे हैं, तो राज्य के जो जलवायु क्षेत्र हैं उनको छह भागों में बांटा गया है। पहला है आपका ऊंचाई, सॉरी, और किस आधार पर बांटा गया है, तो ऊंचाई, ताप एवं वनस्पतियों के अनुसार उसको छह भागों में बांटा गया है। और किसने बांटा है, डॉक्टर एच सी खरकवाल। ध्यान रखिएगा, नाम जरूर याद रखिएगा, doctor H C Rakhwal. H C Rakhwal के अकॉर्डिंग अगर हम नौ जो दे रखे हैं यहाँ पर, सॉरी जो यहाँ पर छः क्षेत्र दे रखे हैं, उन छः क्षेत्रों को यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहला है आपका उपोष्ण जलवायु। उपोष्ण जलवायु मतलब क्या, देखिए उपोष्ण जलवायु की ये बताऊंगा मैं आपको कि 900 मीटर तक की ऊंचाई के क्षेत्र उपोष्ण जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। जिन क्षेत्र की, जिन क्षेत्रों की ऊंचाई 900 मीटर से अधिक है वे सभी क्षेत्र उपोष्ण जलवायु आएंगे। मतलब आप कह सकते हैं कि ज़मीन से 900 मीटर तक, ध्यान रखिएगा सिर्फ ज़मीन से लेकर 900 मीटर तक की ऊंचाई वाले जो क्षेत्र हैं वो उपोष्ण जलवायु के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। और इसमें बाबर, तराई एवं दून में उपोष्ण जलवायु पाई जाती है। अब बाबर, तराई और दून क्या है, तो बाबर, तराई एवं दून को देखने के लिए आप वीडियो नंबर आठ को जरूर देखिएगा, उसमें इसको पूर्ण डिटेल मेरे द्वारा किया गया है। तो उपोष्ण जलवायु, <coughs> माफ कीजिएगा, उपोष्ण जलवायु 900 मीटर तक की ऊंचाई के क्षेत्र बाबर, तराई एवं दून के उपोष्ण जलवायु यहाँ पर पाई जाती है। नंबर टू वाली जलवायु की बात करते हैं, गर्म शीतोष्ण जलवायु। ध्यान रखिएगा, गर्म भी है, शीतोष्ण है, जलवायु है। देखिए 900 से लेकर 1800 मीटर, ये 900 मीटर था उपोष्ण तक, अब 900 से लेकर 1800 मीटर तक की ऊंचाई वाले जो क्षेत्र हैं उनमें गर्म शीतोष्ण जलवायु पाई जाती है। ध्यान रखिएगा 900 से 1800 मीटर ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर 900 मीटर इंपॉर्टेंट है। तो गर्म शीतोष्ण जलवायु 900 से 1800 मीटर तक की ऊंचाई वाले क्षेत्रों में गर्म शीतोष्ण जलवायु पाई जाती है। अगला है आपका थर्ड वाला शीत शीतोष्ण जलवायु। शीत शीतोष्ण जलवायु 1800 से 3000 मीटर तक की ऊंचाई वाले क्षेत्र में शीत शीतोष्ण जलवायु पाई जाती है। ध्यान रखिएगा 1800 से, देखिए 1800 है, 3000 नहीं, आप उसको मत गलत समझिएगा। 1800 से 3000 तक की ऊंचाई वाले क्षेत्र आपके शीत शीतोष्ण जलवायु वाले क्षेत्र कहलाते हैं। इसके बाद आता है आपका एल्पाइन जलवायु या अल्पाइन जलवायु। अल्पाइन जलवायु वाले क्षेत्र की अगर बात की जाए तो अल्पाइन जलवायु 3000 से 4200 मीटर तक ऊंचाई वाले क्षेत्र अल्पाइन जलवायु वाले प्रदेश कहलाते हैं या अल्पाइन क्षेत्र में इसके अकॉर्डिंग जलवायु पाई जाती है। तो आप कह सकते हैं कि अल्पाइन जलवायु 3000 से लेकर 4200 मीटर तक की ऊंचाई वाले क्षेत्र इस जलवायु के अकॉर्डिंग आएंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं हम पांचवा नंबर वाला जलवायु, वह है आपका हिमानी जलवायु। यदि आप हिमानी जलवायु की बात करें तो हिमानी जलवायु बयालीस सौ मीटर से ऊपर के क्षेत्र में हिमानी जलवायु पाई जाती है। ध्यान रखिएगा, मतलब जो बयालीस सौ जो ज़मीन स्थल से जो बयालीस सौ मीटर है इसके ऊपर का जो क्षेत्र है वह हिमानी जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत आएगा। और अंतिम क्षेत्र की बात करें हम जलवायु के अकॉर्डिंग, जो है शीत शुष्क जलवायु। क्या है आपका? शीत शुष्क जलवायु। शीत शुष्क जलवायु 2500 से 3500 मीटर तक ऊंचाई वाले ट्रांस हिमालय, ध्यान रखिएगा ट्रांस हिमालय क्षेत्रों में शीत जलवायु पाई जाती है। तो ध्यान रखिएगा शीत शुष्क जलवायु की बात की जाए तो 2500 से 3500 मीटर तक ऊंचाई वाले ट्रांस हिमालयी क्षेत्र में शीत जलवायु पाई जाती है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर छह प्रकार की जलवायु पाई जाती है। मैं आपको फिर रिपीट कर देता हूँ कौन कौन सी जलवायु थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसमें नंबर वन है उपोष्ण जलवायु 900 मीटर, गर्म शीतोष्ण जलवायु 900 से 1800 मीटर, शीत शीतोष्ण जलवायु 1800 से 3000 मीटर, अल्पाइन जलवायु 3000 से 4200 मीटर, हिमानी जलवायु 4200 मीटर के ऊपर का क्षेत्र और शुष्क शीत शुष्क जलवायु 2500 से 3500 मीटर का ट्रांस हिमालय वाला क्षेत्र। तो ध्यान रखिएगा ये छः के छः शीत शुष्क, सॉरी ये छः के छः आपके जलवायु के एक क्षेत्रीय भाग हैं। आप देखिएगा यदि इसको एग्जाम में पूछा जाता है तो आप कह सकते हैं कि इसको सही जोड़ी के मिलान में भी इसको पूछा जा सकता है। अब बात करते हैं जलवायु की, तो जलवायु में मोस्ट इंपोर्टेंट होता है आपकी ऋतुएं। ध्यान रखिएगा यदि हम ऋतुओं की बात करें तो आपको वही याद है, ग्रीष्म वगैरह शीत वगैरह वही हमको पढ़ना है हर जगह। जैसे तो मुख्य रूप से भारत की ऋतुएं पढ़िए और उसके बाद आपके स्टेट की ऋतुएं पढ़ें तो आपको बेहतर याद होगा। यदि हम उत्तराखंड के ऋतुओं की बात करें तो उत्तराखंड के ऋतु में अगर हम देखा जाए कि राज्य की प्रमुख ऋतुओं में अगर हम देखते हैं कि उत्तराखंड राज्य में जलवायु का अध्ययन मुख्यतः गर्मी, ग्रीष्म, वर्षा, बारिश तथा शीत ठंड ऋतु के आधार पर की जाती है। बिल्कुल देखिए तीन मुख्य रूप से रहती हैं, ग्रीष्म, वर्षा एवं शीत। ध्यान रखिएगा जो उत्तराखंड की जो जलवायु है उसको तीन ऋतुओं के अकॉर्डिंग में बांटा गया है, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शीत ऋतु, शीत ऋतु। ध्यान रखिएगा यदि हम ग्रीष्म ऋतु की बात करें तो ग्रीष्म ऋतु आता है आपका नंबर वन पे, जिसको हम यहाँ पर देखेंगे कि राज्य में ग्रीष्म ऋतु का प्रभाव मध्य मार्च से जून में, मार्च से जून में, ध्यान रखिएगा मार्च से जून तक रहता है। भूमध्य रेखा से सूर्य जब कर्क रेखा की ओर बढ़ता है तब ग्रीष्म ऋतु प्रारंभ होती है। ध्यान रखिएगा भूमध्य रेखा से जब सूर्य किस रेखा की ओर बढ़ता है, आपका कर्क रेखा की ओर बढ़ता है, तो आप कह सकते हैं कि ये जो क्षेत्र है वाला, इसमें हीटिंग पैदा होती है, मतलब ये जो क्षेत्र है उत्तराखंड वाला उस पर ग्रीष्म ऋतु होती है और इसका समय काल है आपका मार्च से जून। तो आप कह सकते हैं कि ग्रीष्म जून राज्य के मार्च से जून तक ग्रीष्म काल का ग्रीष्म ऋतु रहती है या ग्रीष्म काल उत्तराखंड में मार्च से जून तक रहता है। और इसका कारण यह है कि भूमध्य रेखा से सूर्य जब कर्क रेखा की ओर बढ़ता है तो ग्रीष्म ऋतु प्रारंभ हो जाती है। अगला पॉइंट देखते हैं हम, मार्च के मध्य में तापमान धीरे धीरे बढ़ने लगता है और दाब घटने लगता है, जिससे राज्य के निम्न भागों में तीव्र वेग से ओड़ाल या तूफान भी आते हैं। ध्यान रखिएगा मार्च के मध्य में तापमान क्या होता है, धीरे धीरे हीटिंग होने लगती है, जैसे जैसे सूर्य आपका जैसे जैसे रेखा के पास में आने लगता है वैसे वैसे <coughs> माफ कीजिएगा वैसे वैसे उस क्षेत्र में क्या होती है, हीट अधिक हो जाती है। और हीट होने से क्या होता है कि वहाँ का जो दाब होता है वह घटने लगता है और जो ताप होता है वो क्या होने लगता है, वहाँ का ताप बढ़ जाता है और वो मार्च के मार्च के समय में होता है और जिससे जो राज्य में कई प्रकार के वेग्स या ओड़ाल या तूफान आते हैं। ध्यान रखिएगा ओड़ाल एक वहाँ के लैंग्वेज में तूफान का नाम है, तो आप कह सकते हैं कि उसको वहाँ पर कई प्रकार की तीव्र हवाएँ चलती हैं, लू चलने लग जाती है, जिनको जो कभी-कभी तूफान का भी रूप ले लेती हैं। अगले पॉइंट की बात करते हैं ग्रीष्म ऋतु में ही, तो ग्रीष्म ऋतु को उत्तराखंड के स्थानीय भाषा में रूढ़ी रूरी या खरसाऊ कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, खरसाऊ, रूड़ी या रूरी किस ऋतु का कहा जाता है? तो उत्तराखंड में ग्रीष्म ऋतु या ग्रीष्म काल को रूड़ी, रूरी या खरसाऊ कहा जाता है। अगले पॉइंट की बात करते हैं तो अगला पॉइंट आपका ग्रीष्म ऋतु में यहाँ उष्णकटिबंधीय दशाएँ पाई जाती हैं। ध्यान रखिएगा, ग्रीष्म ऋतु में उष्णकटिबंधीय दशाएँ पाई जाती हैं। तो आप कह सकते हैं कि ग्रीष्म ऋतु में उष्णकटिबंधीय दशाएँ पाई जाती हैं। ग्रीष्म काल में सर्वाधिक एवं सबसे कम तापमान वाली शिवालिक एवं बृहद हिमालय क्षेत्र पाए जाते हैं। ध्यान रखिएगा, यदि हम बात करें ग्रीष्म ऋतु में तो ग्रीष्म ऋतु में जो उष्णकटिबंधीय दशाएं पाई जाती हैं और ग्रीष्म काल में यदि हम देखें तो सर्वाधिक सबसे कम तापमान शिवालिक श्रेणी में और बृहद हिमालय क्षेत्र में पाया जाना है। ध्यान रखिएगा, शिवालिक श्रेणी और बृहद हिमालय वाला जो क्षेत्र है इनमें आप कह सकते हैं कि ग्रीष्म काल में यहाँ पर तापमान क्या होता है, कम होता है, क्योंकि यहाँ पर दाब भी कम होता है। अब हम बात करेंगे इस पॉइंट की, ग्रीष्म ऋतु में न्यूनतम 1.9 डिग्री सेंटीग्रेड। ध्यान रखिएगा, ग्रीष्म ऋतु में न्यूनतम 1.9 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान जोशीमठ में तथा अधिकतम 40.5 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पंतनगर उधम सिंह में रहता है। बिल्कुल देखिए, ग्रीष्मकाल में सबसे अधिक तापमान किस शहर में रहता है और सबसे न्यूनतम तापमान किस शहर या जिले में रहता है, आपको उसके बारे में जानकारी होना चाहिए। तो यहीं वही बता रहे हैं कि न्यूनतम की अगर बात की जाए तो शहर में सबसे सबसे कम होता है न्यूनतम वन पॉइंट डिग्री सेंटीग्रेड और वो होता है आपका जोशीमठ में। ध्यान रखिएगा। और यदि ग्रीष्म समय में यदि हम सबसे अधिक तापमान देखें तो वो होता है लगभग चालीस दशमलव पाँच डिग्री सेंटीग्रेड, जो होता है आपका पंतनगर उधम सिंह जिले में। तो ध्यान रखिएगा, ग्रीष्म ऋतु में न्यूनतम 1.9 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान तथा जोशीमठ में अधिकतम चालीस दशमलव पाँच डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पंतनगर उधम सिंह नगर में रहता है। तो यह थी तो आपका था, आपका कौन सा था, यह है आपका ग्रीष्म ऋतु। ध्यान रखिएगा, ग्रीष्म ऋतु था ये। क्या था आपका यह? ग्रीष्म ऋतु था। अगली ऋतु की हम बात करते हैं तो अगली ऋतु है आपकी वर्षा ऋतु। वर्षा ऋतु के बारे में अगर थोड़ी जानकारी दें तो वर्षा ऋतु की जो अवधि होती है वो होती है जून से अक्टूबर तक। ध्यान रखिएगा, उत्तराखंड में यदि हम वर्षा ऋतु की बात करें तो जून से अक्टूबर, ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है कि राज्य में वर्षा ऋतु की समयावधि मध्य जून से अक्टूबर तक पाई जाती है। आप कह सकते हैं कि उत्तराखंड में वर्षा की जो समयावधि है वो मध्य जून से अक्टूबर तक पाई जाती है और राज्य में दक्षिण पश्चिम मानसून 15 जून के आसपास पहुँचता है। ध्यान रखिएगा, जब दक्षिण पश्चिम मानसून, ध्यान रखिएगा, जब दक्षिण पश्चिम मानसून जब आपके स्टेट में पहुँचता है तभी वहाँ पर आप कह सकते हैं कि वर्षा ऋतु होता, वर्षा होती है। ध्यान रखिएगा, ये दक्षिण से आने वाली जो पवनें हैं, दक्षिण से आने वाली जो पवनें हैं और पश्चिम से आने वाली जो पवनें हैं, ये पवनें जब आपके उत्तराखंड में पहुँचती हैं तब वहाँ पर होती है पूर्ण रूप से बारिश। तो ध्यान रखिएगा, आपको याद होना चाहिए कि राज्य में दक्षिणी पश्चिमी मानसून के पंद्रह जून के आसपास पहुँचता है और वहाँ पर उस क्षेत्र में बारिश करता है। अब देखिए वहाँ पर बारिश करने के लिए दो कॉन्सेप्ट हो सकते हैं, एक आपका दक्षिण भारत से आने वाली हवाएँ, एक पश्चिम भारत से आने वाली हवाएँ और एक बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसूनी हवाएँ। ध्यान रखिएगा, बंगाल की खाड़ी, बिल्कुल राज्य में बंगाल की खाड़ी आने, राज्य में बंगाल की खाड़ी वाले मानसून से वर्षा होती है। और यदि हम यहाँ पर वार्षिक वर्षा की बात करें तो 150 से लेकर 200 सेंटीमीटर तक यहाँ वार्षिक वर्षा होती है। तो आप कह सकते हैं कि स्टेट में बंगाल की खाड़ी वाले मानसून से वर्षा होती है और राज्य में औसतन वार्षिक वर्षा की मात्रा 150 से 200 सेंटीमीटर तक होती है। कितनी होती है? 150 से 200 सेंटीमीटर तक होती है। और बंगाल खाड़ी में मानसूनी वर्षा होती है राज्य में किस क्लाइमेट सिस्टम के कारण? बंगाल की खाड़ी के सिस्टम के कारण। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, प्रदेश में सर्वाधिक औसत वार्षिक वर्षा 1080 मीटर की ऊंचाई पर स्थित नरेंद्र नगर पौड़ी जिले में है, ध्यान रखिएगा, इसमें होती है। यदि क्वेश्चन आ गया कि सबसे अधिक बारिश उत्तराखंड के किस क्षेत्र में होती है, तो आप सभी को याद होना चाहिए कि उत्तराखंड में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा 1000 मीटर की ऊंचाई पर जो नरेंद्र नगर स्थित है, जो पौड़ी जिला का एक भाग है, उसमें लगभग 318 सेंटीमीटर तक यहाँ पर बारिश होती है। तो क्वेश्चन आ गया कि किसमें सबसे अधिक बारिश होती है, तो वह है आपका नरेंद्र नगर और ये है आपका पौड़ी जिले में। ध्यान रखिएगा, नरेंद्र नगर और कौन से जिले में है आपका? पौड़ी जिले में है। और 318 मीटर यहाँ पर, तीन सौ अट्ठारह सेंटीमीटर यहाँ पर क्या होती है? बारिश होती है। अब हम एक देख लेते हैं टेबल कि प्रदेश में वार्षिक वर्षा परिसर क्या-क्या है, कौन-कौन से क्षेत्र में कितनी बारिश होती है। यदि हम बात करते हैं वर्षा की मात्रा में और उसके मापन में, तो हम इसको देख लेते हैं। एक तरफ है वर्षा की मात्रा, दूसरा तरफ है आपका मापन। ध्यान रखिएगा, एक तरफ आपका वर्षा की मात्रा, दूसरी तरफ आपका क्षेत्र और मापन। पहला है आपके सबसे कम वर्षा होती है चालीस से अस्सी सेंटीमीटर में सबसे कम वर्षा मानी जाती है, और यह <coughs> माफ़ कीजिएगा, यह बृहद हिमालय के उत्तरी एवं उत्तरी क्षेत्र में होती है। ध्यान रखिएगा, वर्षा की मात्रा सबसे कम चालीस चालीस अस्सी सेंटीमीटर बृहद हिमालय के उत्तरी क्षेत्र में होती है। दूसरा होता है कम वर्षा। कम वर्षा आप 80 से 120 सेंटीमीटर को कम वर्षा कह सकते हैं। यह मध्य हिमालय क्षेत्र के ऊपरी क्षेत्रों में होती है। यदि हम अधिक वर्षा की बात करें तो अधिक वर्षा होती है आपकी 120 से 200 सेंटीमीटर, जो आपके दून, द्वार, काली बेसिन, मध्य हिमालय के दक्षिणी घाटी घाटी दक्षिण हिमालय के सॉरी दक्षिण ढालों के नदी घाटी में होती है। और लास्ट है आपका अधिकतम वर्षा, तो आप सभी को ज्ञात होगा कि 200 सेंटीमीटर से अधिक अधिकतम वर्षा मानी जाती है, जो शिवालिक, भाबर तथा तराई क्षेत्रों में होती है। तो ये थी आपकी एक छोटी सी टेबल जिसमें हमने देखा सबसे कम वर्षा चालीस से अस्सी सेंटीमीटर, कम वर्षा 80 से 120 सेंटीमीटर, अधिक वर्षा 120 से 200 सेंटीमीटर और अधिकतम वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक।
नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। उत्तराखंड प्रदेश में सबसे कम औसत वार्षिक वर्षा 1600 मीटर की ऊंचाई पर स्थित टिहरी में 90 सेंटीमीटर तक होती है। ध्यान रखिएगा, यदि बात हो उत्तराखंड स्टेट की तो उत्तराखंड स्टेट में सबसे कम औसत वार्षिक वर्षा कितने मीटर की ऊंचाई पर होती है? 1600 मीटर की ऊंचाई पर होती है। और कहाँ पर होती है? टिहरी में होती है। कहाँ पर होती है? टिहरी में होती है। और टिहरी में कहाँ पर होती है? टिहरी में आपके लगभग 98 सेंटीमीटर तक होती है। तो आप कह सकते हैं कि प्रदेश में सबसे कम औसत वार्षिक वर्षा 1600 मीटर की ऊंचाई पर टिहरी में 98 सेंटीमीटर तक होती है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं तो नेक्स्ट पॉइंट है आपका प्रदेश में दक्षिण से उत्तर। ध्यान रखिएगा, प्रदेश में दक्षिण से उत्तर की ओर जाने पर वर्षा की मात्रा धीरे धीरे घट जाती है। बिल्कुल जैसे जैसे ऊपर जाएंगे वैसे वैसे क्या होगा आपका जो वर्षा की मात्रा है उसमें कमी आती है, वर्षा की मात्रा घट जाती है। तो आप कह सकते हैं कि प्रदेश में दक्षिण से उत्तर की ओर जाने पर वर्षा की मात्रा घट जाती है। इसके बाद वर्षा ऋतु को स्थानीय भाषा में बस्क्याल चौमासा कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, वर्षा ऋतु को स्थानीय भाषा में बस्क्याल चौमासा कहा जाता है। तो आप कह सकते हैं कि वर्षा ऋतु को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? बक्सियाल या चौमासा कहा जाता है। अगली आती है आपकी ऋतु शीत ऋतु। ध्यान रखिएगा, अगली ऋतु है आपकी शीत ऋतु। यदि हम शीत ऋतु की बात करें तो शीत ऋतु का जो प्रभाव होता है अक्टूबर से मार्च तक रहता है। मतलब आप जो कहेंगे कि अक्टूबर से मार्च बहुत ही ज़्यादा लंबी होती है। ध्यान रखिएगा, पूरा एक करीबन कई आ, क्या बोलते हैं आप, जनवरी फरवरी मार्च और इधर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, मतलब छः महीने आपके कवर करती है उत्तराखंड स्टेट में शीत ऋतु। मतलब यहाँ पर ठंड ज़्यादा पड़ती है, सीधी सी बात है। तो शीत ऋतु का प्रभाव कब से कब तक रहता है? तो शीत ऋतु का प्रभाव मध्य अक्टूबर, मतलब मिड टर्म अक्टूबर से स्टार्ट होता है और मध्य मार्च तक एंड हो जाता है। तो शीत ऋतु का प्रभाव मध्य अक्टूबर से मार्च तक रहता है। इसी के साथ राज्य में शीतकाल का सबसे ठंडा महीना होता है जनवरी और सबसे गर्म महीना होता है आपका जून। ध्यान रखिएगा, जून, जुलाई, मार्च, अप्रैल, मई और जून। ध्यान रखिएगा, यदि हम स्टेट की बात करें तो स्टेट में सबसे अधिक ठंडा जो महीना होता है वो होता है आपका जनवरी। यदि क्वेश्चन आ जाए कि उत्तराखंड स्टेट का सबसे ठंडा महीना कौन सा है तो वह है जनवरी, और सबसे गर्म महीना कौन सा है तो वह है आपका जून। आपका याद होना चाहिए कि सबसे गर्म महीना होता है आपका जून। अगला हम देख लेते हैं पॉइंट, शीत ऋतु को स्थानीय भाषा में युंद कहा जाता है। शीत ऋतु को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? युंद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? युंद कहा जाता है। तो आप कह सकते हैं कि शीत ऋतु को स्थानीय भाषा में युंद कहा जाता है और इस समय यहाँ पश्चिमी चक्रवातों से वर्षा होती है। ध्यान रखिएगा, इस समय यहाँ पश्चिमी चक्रवातों से वर्षा होती है जिसमें ओलावृष्टि प्रमुख रूप से होती ही होती है। मतलब आप कह सकते हैं कि शीत ऋतु में स्थानीय भाषा को युंद कहा जाता है और शीत ऋतु में जब पश्चिमी चक्रवात से वर्षा होती है, ध्यान रखिएगा, जब पश्चिमी चक्रवात से वहाँ पर वर्षा होती है तो वहाँ पर क्या होते हैं, ओलावृष्टि वहाँ पर उस क्षेत्र में अधिक देखने को आपको मिल जाती है, क्योंकि क्लाइमेट सिस्टम जो होता है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है। इसी के साथ यदि हम क्षेत्र विशेष की बात करें तो पौड़ी गढ़वाल, टिहरी गढ़वाल, अल्मोड़ा एवं देहरादून जिले में शीत ऋतु में सबसे अधिक वर्षा होती है, जिसकी मात्रा लगभग 12.5 सेंटीमीटर से भी अधिक होती है। मतलब कह सकते हैं कि शीत ऋतु में कहाँ पर सबसे अधिक पानी गिरता है उत्तराखंड में? पौड़ी गढ़वाल, टिहरी गढ़वाल, अल्मोड़ा एवं देहरादून जिलों में शीत ऋतु में सबसे अधिक बारिश होती है, लगभग बारह दशमलव पाँच सेंटीमीटर तक की। और शीत ऋतु में अगर बात की जाए तो शीत ऋतु का जो न्यूनतम तापमान है वो होता है पंतनगर में। ध्यान रखिएगा, शीत ऋतु का जो न्यूनतम तापमान है वह है पंतनगर और इसमें दस डिग्री सेंटीग्रेड तक ध्यान रखिएगा आप बोल सकते हैं कि तापमान रहता है। ध्यान रखिएगा, न्यूनतम तापमान होता है इसमें दस डिग्री सेंटीग्रेड तक इसमें न्यूनतम तापमान रहता है। अगले नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो शीत ऋतु में सूर्यास्त के समय, शीत ऋतु में सूर्यास्त के समय 15 से 20 मिनट तक सूर्य की लालिमा लंबी क्षैतिज रेखा के रूप में दिखाई देती है, जिसे विंटर लाइन कहा जाता है। बिल्कुल देखिए, जब शीत ऋतु में सूर्यास्त होता है, ध्यान रखिएगा, सूर्यास्त होता है, जब सूर्य अस्त होता है, सूर्य डूबता होता है, तो उसमें 15 से 20 मिनट तक सूर्य की एक ललिमा लंबी क्षैतिज रेखा के रूप में दिखती है। इस टाइप की एक ललिमा क्षैतिज रेखा के रूप में दिखती है, जिसे क्या कहा जाता है? विंटर लाइन कहा जाता है। जिसे क्या कहा जाता है? विंटर लाइन कहा जाता है। और यह शीत ऋतु में ही होती है। नाम समझ में आ रहा है, विंटर लाइन किसे कहा जाता है? तो सूर्य की लालिमा, जो लालिमा लंबी क्षैतिज रेखा के रूप में जो दिखाई देती है जब सूर्यास्त अस्त, जब सूर्यास्त होता है तब, तो उस लाइन को क्या कहते हैं? विंटर लाइन कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे, ये हिमाच्छादित क्षेत्र की जलवायु। देखिए, हमने तीन रूप से, प्रमुख रूप से जो शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु एवं वर्षा ऋतु का यहाँ पर देखा। अब हम बात करेंगे हिमाच्छादित क्षेत्र की जलवायु, मतलब उत्तराखंड के जो ऊंचे ऊंचे हिमालय वाले क्षेत्र हैं या हिमालय से टच वाले जो क्षेत्र हैं या तराइन वाला भाग, शिवालिक वाला भाग है ना, बृहद हिमालय के इधर इधर जो आपका निकला है वाले भाग की अगर हम बात करें तो उस क्षेत्र की जलवायु क्या होती है उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो हिमाच्छादित क्षेत्र की यदि जलवायु की बात की जाए तो हिमाचल क्षेत्र की जलवायु में ऊँचे हिमालय के चार हज़ार मीटर से क्षेत्र, ऊँचे हिमालय के 4000 मीटर से ऊपर के क्षेत्र जिसमें राज्य में उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़ जिलों का उत्तरी भाग विस्तृत है। ध्यान रखिएगा, आप कह सकते हैं कि 4000 मीटर के ऊपर का जो क्षेत्र जिसमें उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़ का उत्तरी भाग विस्तृत है, वह वर्ष भर हिमाच्छादित रहते हैं, अतः यहाँ पर बर्फीली जलवायु पाई जाती है। मतलब आप कह सकते हैं कि हिमालय के जो 4000 मीटर के ऊपर वाला क्षेत्र है, इसमें जिसमें उत्तरकाशी आता है, चमोली आता है, पिथौरागढ़ जिला आता है, इनके कई जिलों के उत्तरी भाग आते हैं, वे सभी साल भर बर्फ से पूर्ण रूप से ढके रहते हैं। इसलिए आप कह सकते हैं कि वहाँ की जो जलवायु है वो जलवायु कैसी है, आपकी बर्फीली जलवायु है। तो इसका कहा सकते हैं कि वहाँ पर हिमाच्छादित जलवायु कहाँ कहाँ पर होती है, उत्तरकाशी में, चमोली में, पिथौरागढ़ जिलों के उत्तर भाग में होती है। अगले पॉइंट की बात करते हैं, सूर्योदय एवं सूर्यास्त की बात करते हैं।
तो सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय हिमखंड लगने की घटनाएँ सामान्य मानसून ऋतु के ताप के बढ़ने से ही हिमस्खलन की तीव्रता बढ़ जाती है, जो कि हानिकारक सिद्ध होती है। बिल्कुल देखिए, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय क्या होता है, जो हिमखंड होता है वह कई प्रकार से आपदा के रूप में बन जाता है। ध्यान रखिए, कई प्रकार से जो ऋतु में ताप बढ़ता है, दाब घटता है, तो वहाँ की जो ज़मीन होती है, जहाँ वहाँ की जो बर्फ़ होती है, वो धीरे धीरे धंसने लग जाती है, जिसको बोलते हैं हम हिम स्खलन। मतलब कई प्रकार से पर्वतों में जो रहते हैं आपके, कई प्रकार से वो बर्फ़ें रहती हैं, बर्फीली बर्फ़ आपके नीचे गिरने लग जाती है, जिसको बोलते हैं हिमस्खलन। तो ये उसकी तीव्रता धीरे धीरे वहाँ पर बढ़ जाती है, जो पूर्ण रूप से हानिकारक सिद्ध होती है, मानवीय रूप से भी और प्राकृतिक रूप से भी। ध्यान रखिएगा, परंतु रूप से पूर्ण रूप से अगर इसको देखा जाए तो यह एक प्राकृतिक आपदा ही है, परंतु इसका जो मुख्य कारण है वह है मानव का विकास। ध्यान रखिएगा, यदि हम इसकी बात करते हैं, शीत ऋतु में भीषण हिमपात होता है एवं तापमान शून्य से भी नीचे चला जाता है। ध्यान रखिएगा, शीत ऋतु में इन क्षेत्रों में क्या होता है, बहुत ज़्यादा बर्फ गिरती है और बर्फ इतनी गिरती है कि माइनस सेंटीग्रेड, ध्यान रखिएगा, शून्य के भी नीचे माइनस में यहाँ पर आपका हिमपात चला जाता है। तो कह सकते हैं कि सूर्योदय व सूर्यास्त के समय हिमखंड लगने की घटनाएँ सामान्य से सामान्य है। मानसून ऋतु में ताप के बढ़ने से हिमस्खलन की तीव्रता बढ़ जाती है, जो कि हानिकारक सिद्ध होती है, तथा शीत ऋतु में भीषण हिमपात होता है, जिसका तापमान शून्य से भी नीचे चला जाता है। तो ये था आपका जलवायु वाला पार्ट नंबर वन, जिसको हमने इस वीडियो में देखा। अब हम नेक्स्ट पार्ट यहाँ पर देखेंगे मृदा। मृदा होती है अर्थात आपकी मिट्टी। तो शुरू करते हैं मृदा को। हम देख रहे थे उत्तराखंड की मिट्टी मतलब मृदा। देखिए, आपको पता है कि उत्तराखंड एक पर्वतीय क्षेत्र है, उत्तराखंड एक पर्वतीय ढलान वाला क्षेत्र है, जहाँ पर पर्वत भी मिलेंगे और कई प्रकार के आपको धीरे धीरे वहाँ पर समतल जगह की मात्रा कम है। तो सीधी सी बात है कि यहाँ की जो मिट्टी होगी वो होगी आपकी पूर्ण रूप से पर्वतीय मिट्टी। तो उत्तराखंड की जो मृदा है वह एक पर्वतीय मृदा है और पर्वतीय क्षेत्र की जो मृदा होती है सामान्यतः अपरिपक्व एवं पूर्णतः नवीन होती है। ध्यान रखिएगा, अपरिपक्व एवं नवीन, ध्यान रखिएगा, ये दो शब्दों पर ध्यान दीजिएगा, अपरिपक्व व नवीन होती है, इसमें चूना और फास्फोरस की कमी होती है। ध्यान रखिएगा। देखिए, मिट्टी में आपको पढ़ना क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। मिट्टी में आपको ये पढ़ना है कि यदि इसका पीएच मान आपको याद है तो बहुत अच्छा है। पीएच मान के साथ आप देखिए इस मिट्टी में अधिकता किस चीज़ की है और कमी किस चीज़ की है और इस क्षेत्र में क्या उगता है, बस ये चार पॉइंट ऐसे हैं जो मिट्टी में क्वेश्चंस बनते हैं। तो उत्तराखंड की मिट्टी की बात करें तो उत्तराखंड की मिट्टी पर्वतीय प्रकार की मिट्टी है और पर्वतीय क्षेत्र की मिट्टी सामान्य अपरिपक्व एवं पूर्ण रूप से नवीन होती है, इसलिए इसमें चूना और फास्फोरस की कमी होती है। आप कह सकते हैं कि पर्वतीय मिट्टी में चूना और फास्फोरस की क्या होती है, कमी होती है। इसके साथ अगर बात करते हैं इस क्षेत्र की तो यहाँ के ढाल तथा घाटी एवं चट्टानों के बड़े बड़े टुकड़े मिलते हैं, जबकि नदियाँ जबकि नदी घाटियों में पाई जाने वाली जो मिट्टी होती है वो अनेक क्षेत्र की अपेक्षा गहरी मानी जाती है और यह पाई जाने वाली मृदा अपरदन से अत्यधिक प्रभावित होती है। ध्यान रखिएगा, यदि उत्तराखंड के ढाल क्षेत्र घाटियों की या चट्टान की बात करें तो वहाँ पर बड़े-बड़े आपको पर्वतीय पर्वतीय मिट्टी के बड़े-बड़े टुकड़े देखने को मिलेंगे। और यदि हम नदी घाटियों की बात करें तो नदी घाटियों में भी आप बोलेंगे कि जो मिट्टी है वह जो नॉर्मल मिट्टी है उसकी अपेक्षा क्या गहरी है, उसका रंग भी ज़्यादा गहरा होता है। और यहाँ पर जो पाने वाले जो इस क्षेत्र में अधिकतर मिट्टी पाई जाती है वह अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित होती है। ध्यान रखिएगा, यदि यहाँ मिट्टी की बात करें यहाँ पर तो मृदा अपरदन की यहाँ पर आए दिन घटनाएँ उत्तराखंड में होना आम बात है। क्यों? क्योंकि यहाँ का हिमस्खलन, यहाँ का भूस्खलन वाली चीज़ें होती रहती है। क्योंकि मैंने आपको इसका जो कॉन्सेप्ट बताया था वही ताप और दाब वाला सिस्टम है यहाँ पर, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर हिमस्खलन और भूस्खलन समय समय पर होता रहता है। इसकी बात करते हैं अगले पॉइंट की, तो उत्तराखंड की मृदाएँ अपेक्षाकृत मोटे कणों वाली हैं। ध्यान रखिएगा, मतलब उत्तराखंड की जो मृदा है उनमें जो कण है वे किस साइज के हैं, मोटे कण की वाली हैं। अब राज्य की मुख्य मृदाओं की बात करें कि राज्य में स्पेशल मिट्टी कौन-कौन सी पाई जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको ध्यान रखिएगा, जरूर पढ़िएगा। तो राज्य की मुख्य मृदाएँ की बात की जाए तो स्टेट की पहली मृदा है, स्टेट की फर्स्ट मिट्टी है टर्शियरी मिट्टी, टर्शियरी मृदा या टर्शियरी मिट्टी। टर्शरी मिट्टी या टर्शरी मृदा की बात की जाए तो हिमालय हिमालय की शिवालिक पहाड़ियों तथा दून घाटियों में टर्शरी मिट्टी पाई जाती है। यह मृदा हल्की बलुई एवं छिद्रमय होती है। ध्यान रखिएगा, टर्शरी मृदा हिमालय की शिवालिक पहाड़ियों तथा दून घाटी टर्शरी मृदा में पाई जाती है और यह मृदा हल्की बलुई एवं छिद्रमय होती है। मतलब कह सकते हैं कि जो टर्शरी मृदा है वह कहाँ पाई जाती है, तो शिवालिक पहाड़ी क्षेत्र तथा दून घाटी क्षेत्र में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? शिवालिक पहाड़ी क्षेत्र एवं दून घाटी क्षेत्र में पाई जाती है। और यह मृदा हल्की बलुई एवं छिद्रमयी होती है, मतलब हल्का बालू बालू होता है और ये हल्की हल्की छिद्रमयी होती है। टर्शरी मिट्टी के बारे में यदि हम वनस्पति की बात करें तो टर्शरी मिट्टी में वनस्पति एवं जीवाश्म की मात्रा बिल्कुल कम होती है। ध्यान रखिएगा, बहुत कम मात्रा में वनस्पति और जीवाश्म आपको मिलेंगे, क्योंकि पूर्ण रूप से तो पर्वतीय मिट्टी है। पर्वतीय मिट्टी में टर्शरी मिट्टी है, जो भी आपकी ऊपरी ऊपर की जो मिट्टी होती है इसमें वनस्पति और जीवाश्म का अभाव पाया जाता है। और दून घाटी वाली जो क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा, जो दून घाटी वाला क्षेत्र है उस क्षेत्र में यदि हम देखें तो ध्यान रखिएगा, दून घाटी वाले क्षेत्र में आप कह सकते हैं कि जो मिट्टी है वो अन्य क्षेत्रों की मिट्टी की अपेक्षा उसमें वनस्पति के अंश क्या बोलते हैं, अधिक होते हैं। ध्यान रखिएगा, दून घाटी वाले जो क्षेत्र है, अब दून घाटी वाले क्षेत्र कौन-कौन से हैं तो इसके लिए आपको मेरा पुराना वाला वीडियो देखना पड़ेगा, उसमें देखिएगा मैंने दून घाटी को पूर्ण रूप से डिटेल किया है। तो दून घाटी में पाई जाने वाली मिट्टी अनेक क्षेत्रों की अपेक्षा वनस्पति के अंश से अधिक होती है। इसी के भागों में तो दून घाटी के निम्न भागों में ध्यान रखिएगा, जो दून घाटी उसके निम्न भागों में अगर हम देखें जहाँ चिकनी मिट्टी पाई जाती है, आर्द्रता धारण करने की यहाँ इसकी क्षमता अधिक होती है। मतलब आप कह सकते हैं कि चिकनी मिट्टी की आर्द्रता कम धारण करने की क्षमता अधिक होती है। मतलब क्या है कि जो चिकनी मिट्टी है उसकी आर्द्रता धारण करने की क्षमता बहुत अधिक होती है। तो ये थी आपकी टर्शरी मृदा। टर्शरी मृदा के बाद जो दूसरी मिट्टी है या दूसरी मृदा है वह है आपकी क्वार्ट्स मृदा या क्वार्टर्ज मृदा, इसको जो भी आप नाम कहें, क्वार्ट्स मृदा कहेंगे वैसे तो इसको। तो क्वार्टर्स मृदा की अगर हम बात करें तो क्वार्ट्स मृदा या क्वार्ट्स मिट्टी की बात करें तो यह मिट्टी नैनीताल जिले के भीमताल क्षेत्र में पाई जाती है। ध्यान रखिएगा, मैंने कल सात साल, सात ताल, भीमताल और कई प्रकार के रूपकुंड वगैरह सब कुछ पढ़ाया है आपको। इन वीडियो सीरीज में सब कुछ मिलेगा, बिल्कुल फ्री मिलेगा, ध्यान रखिएगा। और ज्ञान सर के आपके बोल सकते हैं कि उनके ही कारण आपको सब कुछ फ्री मिल रहा है, तो आप जरूर इस वीडियो को देखिएगा। यदि हम देखते हैं तो यह मृदा नैनीताल जिले के भीमताल क्षेत्र में पाई जाती है। इसका निर्माण सिस्ट, शेल, क्वार्ट्स आदि चट्टानों के टूटने से हुआ है और यह मृदा हल्की एवं अनुपजाऊ होती है। मतलब क्वार्ट्स मृदा में कोई भी बोल सकते हैं कि फसलें नहीं होती और होती भी तो बिल्कुल ना के बराबर होती है, वैसे तो होती नहीं है। अनुपजाऊ मिट्टी इसको माना जाता है और यह मिट्टी बिल्कुल हल्की होती है और यह टिकाऊ मिट्टी बिल्कुल भी नहीं होती है। अब कौन कौन क्षेत्र में पाई जाती है उत्तराखंड के? तो उत्तराखंड के नैनीताल, उत्तराखंड के भीमताल क्षेत्रों में पाई जाती है और इसका निर्माण सिस्ट, शेल और क्वार्ट्स आदि चट्टानों के टूटनों से हुआ है। अगली मिट्टी की अगर हम बात करें तो अगली मिट्टी है आपकी दोमट मृदा या दोमट मिट्टी। दोमट मृदा या दोमट मिट्टी की बात करें तो यह मृदा शिवालिक पहाड़ियों के निचले ढाल तथा दून घाटियों के मुख्य रूप से पाई जाती है। ध्यान रखिएगा, यह मिट्टी शिवालिक पहाड़ियों के निचले ढाल तथा दून घाटी में मुख्य रूप से पाई जाती है। इन क्षेत्रों में मृदा आसानी से उपलब्ध हो जाती है। दोमट मिट्टी की अगर बात करें तो दोमट मिट्टी उत्तराखंड स्टेट की शिवालिक पहाड़ियों के निचले तथा दून घाटियों के मुख्य रूप से पाई जाती है। ध्यान रखिएगा, दून घाटियों में मुख्य रूप से पाई जाती है। तो आप कह सकते हैं कि दोमट मृदा शिवालिक श्रेणी या शिवालिक पहाड़ी के निचले ढाल दून घाटी के मुख्य रूप से पाई जाती है और इन क्षेत्रों में यह मृदा आसानी से उपलब्ध हो जाती है। अब इस मिट्टी की हम बात करें या दोमट मिट्टी की बात करें तो दोमट मिट्टी में हल्के एवं चिकनेपन के साथ साथ चूना, लोहा अंश एवं जैव पदार्थ उपस्थित रहते हैं। ध्यान रखिएगा, दोमट मिट्टी की बात करें तो दोमट मिट्टी में हल्का चिकनापन होता है और इसके साथ साथ चूना, लोहा अंश एवं जैव पदार्थ यहाँ पर उपस्थित रहते हैं। अगली मिट्टी की बात करते हैं तो अगली मिट्टी है आपकी ज्वालामुखी मिट्टी। ज्वालामुखी मिट्टी मतलब ज्वालामुखी के अपरदन या सॉरी ज्वालामुखी के फूटने से जो लावा बनता है, लावा से फिर काली मिट्टी बनती है, जैसे मध्य प्रदेश का मालवा का पठार है, उसी के अकॉर्डिंग उसी टाइप से यह भी मिट्टी है ज्वालामुखी मृदा। यदि हम ज्वालामुखी मृदा की क्षेत्र की बात करें तो ज्वालामुखी मृदा नैनीताल और भीमताल क्षेत्रों में पाई जाती है। ध्यान रखिएगा, ज्वालामुखी मृदा कहाँ पाई जाती है? तो ज्वालामुखी मृदा भीमताल और नैनीताल जिलों में पाई जाती है। आग्नेय चट्टानों के विदीर्ण होने से, ध्यान रखिएगा, आग्नेय चट्टाने के विदीर्ण होने से निर्मित यह मिट्टी हल्की एवं बलुई होती है तथा कृषि के लिए उपयुक्त होती है। ध्यान रखिए, तथा कृषि के लिए उपयुक्त होती है। तो आप कह सकते हैं कि आग्नेय चट्टानों के विदीर्ण होने से निर्मित यह मिट्टी हल्की एवं बलुई होती है तथा कृषि के लिए उपयुक्त होती है। किसके लिए होती है? कृषि के लिए उपयुक्त होती है। आप ध्यान रखिएगा इसको, कौन सी मिट्टी थी यह? ज्वालामुखी मिट्टी। अगली मिट्टी की अगर बात की जाए तो अगली मिट्टी है आपकी पर्वतीय छिछली मिट्टी। ध्यान रखिएगा, अगली मिट्टी की बात करें तो अगली मिट्टी है आपकी पर्वतीय छिछली मिट्टी। यदि पर्वतीय छिछली मिट्टी की बात की जाए तो पर्वतीय छिछली मिट्टी मृदा कम वर्षा वाले क्षेत्र उच्च पहाड़ी भागों में पाई जाती है। ध्यान रखना, पर्वतीय छिछली मिट्टी आपकी कम वर्षा वाले तथा उच्च पहाड़ी भागों में पाई जाती है। मतलब कह सकते हैं कि जो उच्च पहाड़ी वाला भाग है उसमें जहाँ पर बारिश कम होती है उन क्षेत्रों में यह मिट्टी पाई जाती है। कौन सी मिट्टी पाई जाती है? जिसको बोलते हैं हम पर्वतीय छिछली मृदा। मतलब पर्वत में छिछली मिट्टी जो है वह उसको बोलेंगे आप पर्वतीय छिछली मृदा। तो ध्यान रखिएगा, पर्वतीय छिछली मृदा कम वर्षा वाले क्षेत्र और उच्च पहाड़ी भागों में पाई जाती है। इसके साथ इन क्षेत्रों में अत्यधिक शुष्कता, अत्यधिक शुष्कता, वनस्पति का आवरण का अभाव तथा भौतिक एवं रासायनिक अपक्षय के लिए अनुपयुक्त दशाओं के कारण मृदा की मोटी परत का विकास इसमें नहीं हो पाता है। ध्यान रखिएगा, पर्वतीय छिछली मिट्टी जो होती है उसकी जो लेयर होती है बहुत पतली होती है। और क्यों होती है? क्योंकि इसका जो भौतिक अभाव है, ध्यान रखिएगा, इसका जो भौतिक सिस्टम है, आप बोल सकते हैं कि जो पर्वतीय ढलान का ये जो सिस्टम है, पर्वतीय ढलान वाला जो सिस्टम होता है, यह सिस्टम में क्या होता है कि जो आ, मिट्टी की जो परतें होती हैं उसमें क्या होता है, धीरे धीरे अवक्षेपण होता रहता है और नीचे नीचे उसका आप कह सकते हैं कि इसकी मोटी परत नहीं बन पाती है, जिसके कारण आप कह सकते हैं कि यह एक ज़्यादा मोटी मिट्टी नहीं कह सकते हैं। और इन क्षेत्रों में अत्यधिक शुष्क पाई जाती है, वनस्पति आवरण का अभाव होता है, बिल्कुल वनस्पति नहीं पाई जाती इस मिट्टी में, जिसको बोलते हैं कौन सी मिट्टी, पर्वतीय छिछली मिट्टी। और यहाँ भौतिक और रासायनिक अपक्षय के कारण इन मिट्टी की जो परत होती है वो भी क्या होती है, आपकी पतली होती है। नेक्स्ट मिट्टी की अगर हम बात करें तो अगली मिट्टी है आपका चारागाह मैदाने की मृदा। ध्यान रखिएगा, चारागाह मैदानों की मृदा। हम देखेंगे चारागाह मैदानों की मृदा। चारागाह मतलब बड़े बड़े घास के मैदान जहाँ पर चारागाह भी हो सकता है, जिसका आप बोल सकते हो चारागृह, मतलब चारागृह, चारागाह बोलते हैं वैसे तो उसको, कई बार कई लैंग्वेज में उसको अदर स्टेट में चारागृह भी कहते हैं। चारागाह मैदानों की मिट्टी की बात करें तो यह मिट्टी मुख्य उच्च क्षेत्रों में घास के विस्तृत मैदानों में पाई जाती है, जिसे क्या कहते हैं, बुग्याल कहते हैं। ध्यान रखिएगा, जिसे क्या कहा जाता है, बुग्याल कहा जाता है। तो कह सकते हैं कि यह मिट्टी मुख्यतः उच्च क्षेत्रों में घास के विस्तृत मैदानों में पाई जाती है, जिसे बुग्याल कहा जाता है। और इस मिट्टी पर वनस्पति अधिक विरल होती है, अर्थात वृक्षों का अभाव होता है और घास अधिकतम मात्रा में यहाँ पर पाई जाती है। तो आप कह सकते हैं कि चारागाह मैदानों की मिट्टी में वनस्पति अधिक होती है और वृक्षों का अभाव होता है और घास यहाँ पर अधिकतम मात्रा में पाई जाती है। अगले पॉइंट की बात करते हैं तो शुष्क जलवायु, वायु अपक्षय तथा हिमानी अपरदन के अभाव के कारण इस मिट्टी की जो नमी होती है, माफ़ कीजिएगा, इस मिट्टी में क्या होती है, नमी की कमी पाई जाती है। मतलब आप कह सकते हैं कि यहाँ पर शुष्क जलवायु, बिल्कुल शुष्क जलवायु होती है, वायु अपक्षय तथा हिमानी अपरदन के कारण क्या होता है, यह जो मिट्टी है, इस मिट्टी की जो नमी है, जो कमी, जो मिट्टी की जो नमी है उसमें कमी पाई जाती है। और चट्टानों के टुकड़े, चट्टानों के टुकड़े मिट्टी एवं अन्य मलबा पदार्थों के मिश्रित होने के पश्चात इस मृदा के गठन की संरचना में विभिन्नता आ सकती है। ध्यान रखिएगा, चट्टानों के टुकड़े, मृदा एवं अन्य मलबा पदार्थों के मिश्रित होने के पश्चात इस मिट्टी के गठन एवं संरचना में विभिन्नता आ सकती है। यदि इस मिट्टी की और डिटेल की बात करें तो यह मिट्टी हल्की क्षारीय होती है। ध्यान रखिएगा, मैंने बताया था कौन सी मिट्टी क्षारीय होती है, कौन सी मिट्टी अम्लीय होती है। ये दो चीज़ तो आपको याद होना ही चाहिए, अम्लीय और क्षारीय वाली वाले में कॉन्सेप्ट में कई बार क्वेश्चंस आते हैं। तो इस मिट्टी की बात करें तो ये मिट्टी कैसी होती है आपकी, यह मिट्टी क्षारीय होती है और इसमें कौन से तत्व पाए जाते हैं, तो इसमें कार्बनिक तत्व अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। मतलब आप कह सकते हैं कि इस मिट्टी में कार्बनिक तत्व अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। अगली मिट्टी की बात करते हैं। अगली मिट्टी है आपकी उपपर्वतीय मृदा। ध्यान रखिएगा, अगली मिट्टी है आपकी उपपर्वतीय मृदा। यदि हम उपपर्वतीय मृदा की बात करें तो उच्च पर्वतीय ढाल तथा घास के मैदान, ध्यान रखिएगा, उच्च पर्वतीय ढाल अथवा घास के मैदानों से निचले भागों में जहाँ चिरपाइन, देवदार, स्प्रूस, ब्लू पाइन आदि के वनी क्षेत्र में मिट्टी पाई जाती है। कौन सी मिट्टी पाई जाती है? उपपर्वतीय मिट्टा। ध्यान रखिएगा, उपपर्वतीय मिट्टी या उपपर्वतीय मृदा कहाँ पाई जाती है? तो जो उच्च पर्वतीय वाला ढाल वाला क्षेत्र है, जो घास के मैदान वाला क्षेत्र है, जो चिरपाइन, देवदार, स्प्रूस, ब्लू पाइन आदि के वनी क्षेत्र में यह मिट्टी क्या बोल सकते हैं आप, पाई जाती है। और इस मिट्टी का रंग क्या होता है? इस मिट्टी का रंग लाल, भूरा अथवा पीला होता है। ध्यान रखिएगा, अगर हम हल्की या उच्च पर्वतीय उच्च पर्वतीय मिट्टी की बात करें तो उच्च पर्वतीय मिट्टी का जो रंग होता है वह लाल, भूरा अथवा पीला रंग होता है। इन क्षेत्रों की मिट्टा मिट्टी की अगर हम बात करें तो इन क्षेत्रों की मृदा की सबसे ऊपरी परत क्या होती है, संगठित होती है और रेतीली होती है। आप कह सकते हैं कि जो उप पर्वतीय मृदा है उनकी जो ऊपरी परत होती है वो आपकी संगठित होती है, वह रेतीली होती है। तो आप कह सकते हैं कि इन क्षेत्रों की मृदा सबसे ऊपरी परत जो होती है वो संगठित एवं रेतीली होती है। इसी के साथ उप पर्वतीय क्षेत्र में उप पर्वतीय क्षेत्र में अधिक होने के कारण, ध्यान रखिएगा क्या अधिक होने के कारण, वर्षा। उप पर्वतीय क्षेत्र में <coughs> माफ कीजिएगा, उप पर्वतीय क्षेत्र में वर्षा अधिक होने के कारण यहाँ की मिट्टी में आर्द्रता क्या होती है, अधिक होती है। ध्यान रखिएगा, जैसे जैसे उपपर्वतीय क्षेत्र में आप देखेंगे, जैसे जैसे आप ऊंचाई में बढ़ेंगे वैसे वैसे वर्षा की जो अधिकता है वैसे वैसे अधिकता भी बढ़ती है और जो मृदा है वहाँ पे आर्द्रता भी होगी बिल्कुल, क्योंकि मिट्टी अधिकतर समय तो गीली रहती है। तो आप कह सकते हैं कि उपपर्वतीय क्षेत्र में वर्षा, वर्षा की अधिकता, वर्षा की अधिकता के कारण यहाँ की मिट्टी की आर्द्रता अधिक होती है। ध्यान रखिएगा, तो उपपर्वतीय क्षेत्र में वर्षा अधिक होने के कारण यहाँ की मिट्टी भी आर्द्रता अधिक होती है। अगली मिट्टी की बात करें, आठवीं मिट्टी की, तो वह है आपकी भूरी, लाल एवं पीली मिट्टी। ध्यान रखिएगा, भूरी, लाल एवं पीली मिट्टी। यदि भूरी, लाल एवं पीली मिट्टी की बात की जाए तो भूरी, लाल एवं पीली मिट्टी नैनीताल, मसूरी, चकराता के निकट पाई जाती है। ध्यान रखिएगा, कहाँ कहाँ पाई जाती है?
भूरी लाल मिट्टी आपकी नैनीताल, मसूरी एवं चकराता के निकट पाई जाती है। और भूरी मिट्टी का निर्माण कैसे होता है उसकी बात करते हैं तो भूरी जो मिट्टी है उसका निर्माण शैल, अभ्रक युक्त स्लेटी बलुआ पत्थर के टर्शरी अवसादों के कारण इसका निर्माण होता है। मतलब आप कह सकते हैं कि भूरी लाल और जो पीली मिट्टी है इनका निर्माण शैल, अभ्रक युक्त स्लेटी जो बलुआ पत्थर होता है इन पर जो टर्शरी अवसाद है उनके कारण इनका निर्माण हुआ है। इसी के साथ धरातलीय चट्टानों के अनुरूप आप कह सकते हैं कि धरातलीय चट्टानों के अनुरूप एवं वनस्पति के अवशेष आदि के मिश्रण के कारण इस मृदा में अनेक रंग पाए जाते हैं। मतलब ये कहीं कहीं लाल होगी, कहीं कहीं पीली होगी, है ना, ये आपको ध्यान रखिएगा, कहीं कहीं भूरी मिट्टी होगी, इसलिए इसको लाल पीली भूरी मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यहाँ की जो धरातली चट्टानें हैं, जैसे जैसे धरातली चट्टानें होंगे जिनमें अधिक वनस्पति होगा उनका रंग अलग होगा, जिनमें कम वनस्पति होगा उनका रंग अलग होगा, जिनमें वनस्पति बिल्कुल भी नहीं होगी उनका भी रंग अलग होगा। तो यही कॉन्सेप्ट है कि धरातली चट्टानों के अनुरूप वनस्पति के अवशेषों आदि से मिश्रण के कारण इस मृदा में अनेक रंग हैं। इस मृदा में अधिक उपजाऊ होने के साथ साथ इसमें नमी को ग्रहण करने की शक्ति भी अधिक होती है। मतलब लाल, पीली और जो भूरी रंग की मिट्टी है, ध्यान रखिएगा भूरी रंग की जो तीनों मिट्टी है, इन तीनों मिट्टियों में उपजाऊ, अधिक उपजाऊ मिट्टी है। आप कह सकते हैं कि यहाँ पर फसलें अधिक होंगी, उपजाऊ मिट्टी अच्छी है, मतलब इस मिट्टी की उर्वरकता शक्ति भी अधिक है और इसके साथ साथ इसमें नमी को ग्रहण करने की शक्ति भी अधिक होती है। मतलब आप कह सकते हैं कि यह जो मिट्टी है यह नमी भी अधिक ग्रहण कर सकती है। अगला पॉइंट है आपका नौवां नंबर, भाबर तराई की मृदाएं। ध्यान रखिएगा भाबर तराई की मृदाएं। भाबर और तराई की यदि मिट्टी की बात करें तो भाबर और तराई की मिट्टी की अगर हम बात करते हैं तो उत्तराखंड हिमालय की तलहटी प्रदेश, उत्तराखंड हिमालय की तलहटी प्रदेश स्थित क्षेत्र को भाबर तराई क्षेत्र कहते हैं। ध्यान रखिएगा उत्तराखंड में जो हिमालय की जो तलहटी प्रदेश में जो क्षेत्र स्थित है भाबर तराई क्षेत्र कहते हैं। शिवालिक पर्वतमालाओं के निरंतर अपरदन होने के कारण प्रतिवर्ष बड़ी मात्रा में अवसाद भाबर एवं तराई क्षेत्र में जमा होते रहते हैं। तो आप कह सकते हैं कि उत्तराखंड हिमालय की जो तलहटी प्रदेश है स्थित क्षेत्र जो है वह भाबर तराई क्षेत्र कहलाता है और शिवालिक पर्वतमालाओं के निरंतर अपरदन होने के कारण प्रतिवर्ष बड़ी मात्रा में अवसाद भाबर एवं तराई क्षेत्र में जमा हो जाते हैं, जो कुछ ढेर अपना बना लेते हैं। इसी के साथ भाबर क्षेत्र की जो मृदा है, भाबर क्षेत्र की मृदा तराई के उत्तर और शिवालिक के दक्षिणी भाग में पाई जाती है। मतलब ये स्थिति है कि एक्चुअल में भाबर क्षेत्र की जो मिट्टी है वो किस क्षेत्र में पाई जाती है उत्तराखंड में, तो भाबर मृदा, भाबर क्षेत्र की जो मिट्टी है वो उत्तर और शिवालिक के जो दक्षिण भाग है उन क्षेत्रों में पाई जाती है, जिसे भाबर क्षेत्र की मृदा कंकड़ पत्थर एवं मोटे बालुओं से निर्मित होती है। ध्यान रखिएगा भाबर क्षेत्र की जो मृदा है वह कंकड़ पत्थर तथा मोटे बालुओं से निर्मित होती है। ध्यान रखिएगा मोटे बालुओं से निर्मित होती है। तो आप कह सकते हैं कि कंकड़ पत्थर तथा मोटे बालुओं से ये मृदा निर्मित होती है और भाबर क्षेत्र की जो मृदा है वह कृषि के लिए उपयुक्त बिल्कुल भी नहीं है। ध्यान रखिएगा कृषि के लिए यह भाबर क्षेत्र की मृदा कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है। अगला पॉइंट देख लेते हैं, तराई क्षेत्र की मृदा महीन कण एवं निक्षेपों से निर्मित होती है। ध्यान रखिएगा जो आपका तराई क्षेत्र है, उत्तरा उत्तराखंड या uttaranchal का जो आपका तराई क्षेत्र है, उस तराई क्षेत्र की जो मिट्टी है उसकी जो मृदा है वो महीन कणों वाली है और ये महीन कणों के निक्षेप से बनी हुई है। यह राज्य के दक्षिणी भाग में देहरादून और दक्षिण सिरे से लेकर उधम सिंह नगर तक पाई जाती है। आप कह सकते हैं कि तराई क्षेत्र की जो मिट्टी है, <coughs> माफ़ कीजिएगा, तराई क्षेत्र की जो मिट्टी है वह राज्य के दक्षिणी भाग में देहरादून, ध्यान रखिएगा स्टेट के दक्षिणी भाग में देहरादून और दक्षिणी सिरे से उधम सिंह नगर तक पाई जाती है और यह मिट्टी मृदा समतल, दलदली, नम और उपजाऊ होती है। ध्यान रखिएगा यह मिट्टी समतल, दलदली और नम तथा उपजाऊ होती है। इसी के साथ तराई क्षेत्र में गन्ने एवं धान की पैदावार भी अधिक होती है। तो आप कह सकते हैं कि इस क्षेत्र में गन्ना एवं धान की पैदावार भी अधिक होती है। तो ये इसका एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हो सकता है कि जो तराई क्षेत्र है, जो तराई क्षेत्र की जो मिट्टी है वह आपके एक तो स्टेट के दक्षिणी भाग में देहरादून में दक्षिणी सिरे से उधम सिंह नगर तक पाई जाती है। यह समतल, दलदली और नम उपजाऊ होती है। साथ में तराई क्षेत्र में गन्ने एवं धान की पैदावार इस क्षेत्र में अधिक होती है। तो ये था आपका भूगोल का एक नौवें नंबर का वीडियो, जिसमें हमने आज देखा विभिन्न प्रकार की जो मिट्टी आज हमने देखी यहाँ पर कि कौन-कौन सी मिट्टी पाई जाती है। ये क्वेश्चन ऐसे बनते हैं, ध्यान रखिएगा मिट्टी के ऊपर कई बार क्वेश्चंस आए हैं और आपको मिट्टी के बारे में क्वेश्चंस आना भी चाहिए, है ना। जिसमें वो पर्वतीय मृदा हो गई, पर्वतीय मृदा हो गई, इसके साथ में हमने देखा इसमें कौन कौन सी मृदा है। तो मैंने आपको बताया था पर्वतीय मृदा के साथ साथ जो अभी आपने देखी तराइन क्षेत्र की मृदा, है ना, तराइन क्षेत्र की मृदा के बाद चारागाह मैदानों की मृदा, इसके बाद आप देखते हैं पर्वतीय छिछली मृदा, पर्वतीय छिछली मृदा के साथ ज्वालामुखी मृदा, ये ज्वालामुखी मृदा के साथ आप देख सकते हैं कि दोमट मिट्टी, दोमट मिट्टी के बाद क्वार्ट्स मिट्टी और क्वार्ट्स मिट्टी के बाद आप देख सकते हैं कि टर्शरी मिट्टी। तो ध्यान रखिएगा एक छोटा सा क्विक रिवीजन इसको कहा जाता है। तो बने रहिए studyforcivilservices के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।